दोस्तों आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं retirement and settlement of loan और हम लोग कर रहे हैं चैप्टर Retirement और डेथ ऑफ अ पार्टनर। कल के वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 26 तक कंप्लीट किया था। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 27 करेंगे और इस कॉन्सेप्ट को बहुत डिटेल में समझेंगे। अगर वीडियो स्किप करेंगे तो कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से आपके समझ में नहीं आएगा। आइए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 को पहले खूब अच्छी तरह से हम लोग रीड कर लेंगे। Question number 27, A, B and C are partners sharing profits in 4:3:3. Their balance sheet as at 31st March 2018 was as follows. Balance sheet दी हुई है हमें, sundry credit general sundry creditors दिया है, फिर जनरल रिजर्व दिया है। तो जनरल रिजर्व भाई जाहिर सी बात है पुराने पार्टनर्स में बांट दिया जाएगा, सारे पार्टनर्स में बांट दिया जाएगा। किस रेशियो में? ओल्ड रेशियो में। इधर हमें सारे असेट्स दिए हुए हैं। सी रिटायर हो रहा है फर्स्ट अप्रैल 2018 को। थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 की बैलेंस शीट है, फर्स्ट अप्रैल 2018 को सी रिटायर हो रहा है। A B decide to share future ratio six is to four, future ratio भी दिया हुआ है तो इसके बेसिस पे हम लोग Gaining Ratio निकाल सकते हैं। गुडविल ऑफ द फर्म मतलब ये रिवैल्यूएशन दिया है, गुडविल ऑफ द फर्म बताया गया है। और उसके बाद हमसे एंड में कहा जाता है कि आपको बनाना है एक रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाना है, सीज कैपिटल अकाउंट बनाना है, C's loan account till it is finally closed. तो आइए इस क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अभी तक मैं एक एक एंट्री पास करके दिखा रहा था और आज अगर आप पिछले वीडियोस आप देखेंगे तो आपको उसमें एक एक एंट्री पास करी हुई दिखेगी, लेकिन आज हम लोग डायरेक्टली रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाएंगे। तो रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाने के लिए हमको सबसे पहले जो सबसे पहली चीज़ हमें कही गई है कि लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू जो है वो अंडर वैल्यू करा गया था 1 लाख, तो हम लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू 1 लाख से बढ़ा देंगे। जर्नल एंट्री क्या पास करी जाएगी? Land and building account debited to revaluation, credit side चला गया। उसके बाद हमसे कहा गया है stock is over valued by 20%, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ आपको दिखा रहा हूँ कि टू स्टॉक 40,000 आ जाएगा। एंट्री ओवर वैल्यू करा गया तो उसे कम करेंगे, तो एंट्री हम क्या कर देंगे, revaluation account debited to stock 40,000। अब ये 40,000 आया कैसे ये समझ लीजिए। देखिए अगर हम बोल रहे हैं 20% से ओवर वैल्यू करा गया है तो मतलब 100% के ऊपर, 100% के ऊपर 20% और जोड़ देंगे तो 120% आ जाएगा। तो hundred, 120% of stock is 240, माना 2,40,000। 100% स्टॉक के लिए यूनिटरी मेथड लगेगा, 2,40,000 इंटू हंड्रेड करेंगे, इसको थोड़ा 100, ये थोड़ा स्क्रिबल हो गया था, इंटू हंड्रेड डिवाइडेड बाई 120, तो ये कितना आ जाएगा आपका 2 लैक्स आ जाएगा। तो इतना समझिए कि एक लाख बी, 120% 2,40,000 है और 100% 2 लाख है, तो कितना डिफरेंस हुआ, 40,000। तो 40,000 एक्सेस था, तो ये 40,000 हमने कम किया है। इस तरीके के क्वेश्चंस हम लोग पहले भी कर चुके हैं, आप पीछे के वीडियोस में जाके देख सकते हैं, सबके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। स्टॉक के बाद प्रोविजन के बारे में बताया गया है कि प्रोविजन की वैल्यू जो है वो हमारी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो एंट्री हम क्या पास करेंगे, provision for doubtful debt account debited to revaluation twenty thousand, twenty thousand, ठीक है, ये हमारा क्रेडिट साइड आ जाएगा। अनरिक यहाँ पे फिर उसके बाद क्वेश्चन में हमको बताया गया है एक कंप्यूटर के बारे में, value of thirty thousand was unrecorded, तो इसके लिए हम क्या एंट्री पास कर देंगे, computer account debited to revaluation, तो हमारा यहाँ बाय कंप्यूटर 30,000 आ गया। इसके बाद हमारा कुछ नहीं बचता है, तो हम डेबिट और क्रेडिट को कंपेयर करेंगे, हमारे पास आ जाएगा इधर हमारा कम पड़ेगा 1,10,000, तो ये क्या हो गया हमारा टू प्रॉफिट ए बी सी में बढ़ जाएगा। किस रेशियो में बांटा जाएगा, ये हमारा ratio four is to three is to three में बांट दिया जाएगा। यहाँ पे हमारा रिवैल्यूएशन अकाउंट कंप्लीट होता है। इसके बाद हमसे बोला गया है सिर्फ सी का कैपिटल अकाउंट बनाने के लिए, तो हमने क्या करा, सबसे पहले बाय बैलेंस 2 लाख रुपए जो हमारा था हमने लिख दिया। उसके बाद रिवैल्यूएशन में सी का जो शेयर था प्रॉफिट का वो हमने लिखा बाय रिवैल्यूएशन 33,000। उसके बाद जो फर्म की गुडविल वैल्यू करी गई है, देखिए क्वेश्चन में आपने ध्यान दिया होगा, फर्म की गुडविल वैल्यू करी गई है 80,000। इस 80,000 में Retiring Partner, मतलब जो पार्टनर रिटायर हो रहा है सी, उसका शेयर निकालेंगे 3/10, तो इसको ये टोटल हमारा निकल करके आ जाएगा यहाँ पे 24,000, ठीक है। और ये ए और बी सैक्रिफाइस अपने गेनिंग रेशियो में, स्क्रिबलिंग को थोड़ा इग्नोर कर दीजिएगा, ये 16,000 है यहाँ पे। ए और बी कॉम्पनसेट करेंगे सी को किस रेशियो में, गेनिंग रेशियो में, ठीक है। तो आप उसको कैलकुलेट कर लेंगे और यहाँ पे by A's capital 16,000 by B's capital 8,000 हमारा आ जाएगा, ठीक। फिर उसके बाद हमने जनरल रिजर्व में जो हमारा Retiring Partner है उसका शेयर निकाल करके जनरल रिजर्व का हम दे देंगे बाई जनरल रिजर्व 12,000। और computer is been taken over by C, तो हम यहाँ लिख देंगे टू कंप्यूटर्स अकाउंट, इसको अकाउंट कर लीजिए, मैं थोड़ा फास्ट करता हूँ इसलिए छोटी मोटी चीज़ों को थोड़ा कभी कभी इग्नोर होती है। टू कंप्यूटर्स अकाउंट 30,000। तो यहाँ पे एंड में कहा गया है कि जो भी बैलेंस आएगा वो कहाँ उसके ट्रांसफर हो जाना चाहिए, Loan account में। तो उसके Loan account में 2,39,000 हम उठा करके ट्रांसफर कर देंगे। क्वेश्चन में कहता है कि it was decided to pay off C by giving him this computer, वो हम लोगों ने कर लिया, and balance in annual instalment of 1 lakh together with an interest of 10%। मतलब एनुअल इंस्टॉलमेंट कितना होना, 1 लाख रुपए का और 10% इंटरेस्ट के साथ में। तो देखिए इसको सॉल्व कैसे करा जाएगा, यही बनाने का, यही चीज़ सीखने के हम लोग आज कर रहे हैं। तो हम सबसे यहाँ पे सीखेंगे सीज Loan account, ठीक है, ये डेबिट साइड हो जाएगा, ये क्रेडिट साइड हो जाएगा, डेट पर्टिकुलर्स, अमाउंट, फिर डेट, आप लोग लाइन खींच के करिएगा, पर्टिकुलर्स, अमाउंट। मैंने फ्री हैंड करा है फ्रेंड्स क्योंकि मुझे टाइम बहुत शॉर्टेज होती है, आप लोग प्लीज़ पूरा लाइन खींच के कायदे से करिएगा। तो फर्स्ट फोर टू थाउजेंड एटीन को सबसे पहले हमने उठा करके बैलेंस लिख लिया, 2,39,000 हमारा बैलेंस आ गया, ठीक है। इसके बाद साल के एंड में हम क्या चार्ज करेंगे, इंटरेस्ट ड्यू करेंगे। ये इंटरेस्ट ड्यू करने की एंट्री होगी बाई इंटरेस्ट अकाउंट, ठीक है। और 2,39,000 पे 10% लगेगा, कितना आ गया 23,900। ये हमको इसी का पेमेंट करना है, तो पेमेंट करने के लिए हमारी एंट्री हो गई thirty first three two thousand and nineteen last date को टू बैंक, और एक लाख plus two twenty three thousand nine hundred को हमने ऐड किया तो 1,23,900 उठा करके हमने पेमेंट कर दिया। फिर इस साल का बैलेंस आ जाएगा thirty first three two thousand nineteen को टू बैलेंस सी डी 1,39,000। कैसे आया, इधर के टोटल को और इधर के टोटल को हमने कंपेयर किया, 1,39,000 आ गया। दोनों साइड टोटल हमने लिख दिया। फिर ये बैलेंस हमारा नेक्स्ट ईयर आ जाता है, यहाँ पे हमारा बैलेंस आ गया first four two thousand nineteen by balance 1,39,000। अब इस 1,39,000 पे फिर लगेगा हमारा 10% इंटरेस्ट साल के एंड में, तो साल एंड होगा thirty first three two thousand and twenty को by interest account 1,39,000 into ten upon hundred, तो 13,900 हमारा आ जाता है। इसके बाद इसको उठा करके हम पेमेंट कर देंगे। पेमेंट करने की एंट्री हमारी क्या हो जाएगी, बहुत सिंपल है, C C's loan account debited to bank, तो डेबिट हो रहा है सी का लोन, तो डेबिट साइड में हम लिख देंगे थर्टी फर्स्ट थ्री ट्वेंटी को टू बैंक 1,13,900, एक लाख रुपए जो इंस्टॉलमेंट देना है प्लस तेरह हज़ार नौ सौ रुपये, तो 1,13,900 दे दिया और हमारा बैलेंस बचा 39,000 का हमारा बैलेंस बच गया। दोनों साइड हमने टोटल कर दिया। फिर लास्ट ईयर हम पहुंच जाते हैं, ठीक है, और लास्ट ईयर में 39,000 हमारा यहाँ पे बैलेंस आया, फिर 39,000 पे हमने 10% इंटरेस्ट लगाया 3,900। अब इस साल हमारा 1 लाख का इंस्टॉलमेंट तो है नहीं भाई, कम अमाउंट हो गया है, तो हम जितना है मतलब यहाँ पे हमारा 39,000 प्लस 3,900 तो जोड़ देंगे तो 42,900 आ जाएगा। और ये 42,900 का हमने पेमेंट कर दिया थर्टी फर्स्ट थ्री ट्वेंटी वन को पेमेंट, और दोनों साइड अमाउंट लिख के क्लोज कर देंगे। यहाँ पे कंप्लीट होता है हमारा क्वेश्चन नंबर 27। आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 28। ललित, मधुर एंड नीना, ठीक है, वह पार्टनर, इसको एल एम एन कर लेते हैं, ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। वह partner sharing profit as 50%, 30% and 20% respectively. On 31st March 2020 their balance sheet was as follows. पूरा दिया हुआ है liability side, asset side. Asset side में गुडविल दिया है और प्रॉफिट एंड लॉस।
तो ये सारे पार्टनर्स में बांट दिया जाएगा। किस रेशियो में बांटा जाएगा? पुराने रेशियो में सारे पार्टनर्स को बांटा जाएगा। ऑन दिस डेट, मतलब which date? Thirty first, thirty first March twenty twenty कह लीजिए या फर्स्ट कह लीजिए, सेम मीनिंग ही आएगा उससे, ठीक है। रिटायर्ड और एल और एन ने डिसाइड किया कि वो आगे कंटिन्यू करेंगे पार्टनरशिप। टर्म्स क्या थे? फर्म की गुडविल 51,000, इसमें Retiring Partner का शेयर निकालिए, ठीक। Retiring Partner का शेयर निकालने के बाद कंटिन्यूइंग पार्टनर्स Gaining Ratio में कॉम्पनसेट करेंगे Retiring Partner को। There was a claim for workman compensation to the extent of 6,000, इसका मैं अभी बताता हूँ किस तरह से ट्रीटमेंट करा जाएगा। फिर investments were brought down to 15,000, provision for bad debts were reduced by 1,000, Madhur was paid 10,300 in cash and the balance was transferred to his loan account payable in two equal installment together with the interest of 12%. आइए देख लेते हैं कैसे सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को हम लोग। देखिए, ललित, मधुर और नीना 50%, 30%, 20%, 5:3:2 आ गया, 5/10:3/10:2/10 हो गया। अब हमें बनाना है रिवैल्यूएशन अकाउंट। रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाने में बस एक पॉइंट हम लोगों का थोड़ा सा डिफरेंट है, वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये कहते हैं there is a claim for workman compensation to the extent of 6,000। अब वर्कमैन कॉम्पनसेशन फंड हमारा 10,000 का बना हुआ है, तो जो वर्कमैन कॉम्पनसेशन फंड हमारा बच जाएगा क्लेम के बाद, वो पुराने पार्टनर, वो हमारा क्या हो रहा है, यहाँ पे आप इस चीज़ को देखिए। और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड एक चीज़ भी बताई गई है, समझिए पहले इसको। अच्छा नहीं, ये तो आप बांट दीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन कहाँ बताने लगा, आपको इन्वेस्टमेंट के बाद यहाँ पे बताना है, सॉरी वर्कमैन कॉम्पनसेशन से कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे आपको समझना होगा investments were brought down to 15,000, ठीक है। इन्वेस्टमेंट की वैल्यू 40,000 यहाँ दी हुई है और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड 10,000 दिया हुआ है। तो आपका इन्वेस्टमेंट were brought down to 15,000, मतलब जो 15,000 रुपये हमारा इन्वेस्टमेंट कम हो रहा है वो हम कहाँ से कवर करेंगे, वो हम यहाँ से कवर कर लेंगे, ठीक है। तो जो हमारा यहाँ से कवर हुआ, ठीक, उसकी हम जर्नल एंट्री क्या पास करेंगे ये समझ लीजिए। देखिए यहाँ दिया हुआ है इसीलिए मैं यहाँ से बता दे रहा हूँ, वरना मैं आप लोगों को लिख के बता देता हूँ वहाँ पे। Investment fluctuation fund account debited, revaluation account debited to investment, ठीक है। मतलब ऑल टुगेदर जो हमारा रिवैल्यूएशन में वैल्यू जाएगी वो सिर्फ जाएगी 15,000 की। कितने चली जाएगी? 15,000। कैसे? Investments were brought down to 15,000, ठीक, मतलब हम उसको कम कर करके हमने कितना ले आया, 15,000 पे ले आए। तो 40,000 में से जब आप 15,000 माइनस करेंगे तो आपका आ जाएगा 25,000। मतलब टोटल वैल्यू जो हमारी कम हुई है 25,000 की कम हुई है, ठीक। लेकिन इन्वेस्टमेंट की जो टोटल वैल्यू कम हुई है वो 25,000 से कम हुई है, लेकिन उसको कवर करने के लिए हमारे पास फंड अवेलेबल था 10,000। कितनी वैल्यू कवर नहीं हो पाई फंड से? 15,000। और ये 15,000 कहाँ चला जाएगा? रिवैल्यूएशन में चला जाएगा, ठीक है। आइए आगे करते हैं।
तो हमारा हो जाएगा टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट 15,000, 15,000 से वैल्यू कम हो गई। प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट 1,000, यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, एंट्री आपने क्या करी होगी, यहाँ पे प्रोविजन आपका एंट्री हुई होगी provision for doubtful debt account debited to revaluation 1000। तो प्रोविजन डेबिट हुआ है तो मतलब लाइबिलिटी डेबिट हुई है, मतलब कम हुई है तो 1000। वर्कमैन कॉम्पनसेशन हमारा क्या हो गया है, 6000 हमने यहाँ पे शो कर दिया है। बाय लॉस, फिर उसके बाद कुछ नहीं बचता है, दोनों साइड को हम जब कंपेयर करेंगे तो हमारा लॉस निकल के आएगा ललित, मधुर और नीना का, तो 20,000, 10,000, 6,000, 4,000, ये बांट दिया किस रेशियो में, पुराने रेशियो में बांट दिया गया 21,000, 21,000। इसके बाद आप ये पहले गुड यहाँ पे गुडविल का ट्रीटमेंट देख लीजिए, फिर मैं आगे की चीज़ें आप लोगों को समझाता हूँ। देखिए साफ साफ कह दिया गया है कि फर्म की जो गुडविल है वो 51,000 है, तो मधुर का शेयर कितना हो जाएगा 15,300। ओल्ड रेशियो 510, 310, 210, ठीक है, और न्यू रेशियो भाई एम रिटायर हो गया तो 5:2 आ गया। तो हमने क्या करा उसके बाद गेनिंग रेशियो निकाला और गेनिंग रेशियो हम जब सॉल्व कर लेंगे तो हमारा 5:2 आ जाएगा। तो 15,300 एल और एन कॉम्पनसेट करेंगे एम को किस रेशियो में, गेनिंग रेशियो में 109294371, ठीक है, ये हम लोगों ने कर लिया। आइए देख लेते हैं कैपिटल अकाउंट। मैं फिर कह रहा हूँ आप लोग लाइन खींच के अच्छे से बनाइएगा, मेरे पास टाइम का शॉर्टेज होता है इसीलिए मैं इस तरीके से बनाता हूँ, ठीक। थोड़ा ध्यान से देखिएगा और स्क्रिबलिंग को इग्नोर करिएगा। तो कैपिटल अकाउंट आपका हो गया। अब देखिए सबसे पहले हमने क्या करा, बैलेंसेस लिख दिए। उसके बाद हमारा जो हमारा ये वाली एंट्री हुई थी, कौन सी, गुडविल की एंट्री बाई एल्स कैपिटल 10929 और बाई एन्स कैपिटल 4371 हो गया हमारा, ठीक, ये कंप्लीट हुआ। फिर जो फर्म की गुडविल बैलेंस शीट में दी थी वो सारे पार्टनर्स में बांट दिया, 10,000, 6,000, 4,000। प्रॉफिट एंड लॉस दिया हुआ था, लॉस 5,000, 3,000, 2,000 डिस्ट्रीब्यूट हो गया। रिवैल्यूएशन का लॉस आपने डिस्ट्रीब्यूट फिर से लिख दिया 10,000, 6,000, 4,000 और एम्स कैपिटल और एम्स कैपिटल के थ्रू एल के कॉलम में और एन के कॉलम में, ये आपने गुडविल वाली एंट्री कर ली। आपसे कहा गया था कि जो मधुर है Retirement के टाइम उसे 10,300 दे दो सीधा सीधा बैंक से उठा के, तो टू बैंक अकाउंट आप उठा करके पेमेंट कर दीजिए और बचा हुआ उसके Loan account में ट्रांसफर होगा। तो आप क्या करोगे कि इतना यहाँ पे एम का टोटल किया आपने 55,300 आया और जब इसे कंपेयर करेंगे तो 30,000 का डिफरेंस आएगा जो कहाँ चला जाएगा उसके Loan account में। टू एम्स Loan account आप लिख देंगे यहाँ पे और ये 30,000 चला जाएगा। फिर उसके बाद टू बैलेंस क्या करा आपने यहाँ पे 50,000 और ये पूरा कंपेयर करा तो ये एल का बैलेंस आ गया 14071, टोटल लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे भी टोटल लिख दिया और यहाँ पे आपने क्या करा इसका और इसका डिफरेंस निकाला तो 10629 आ गया। यहाँ पे ये कंप्लीट होता है। Loan account में कितना चला जा रहा है, 30,000 चला जा रहा है।
आइए देख लेते हैं कि Loan account बनेगा कैसे। बहुत सिंपल है, जैसे पीछे बनाया था उसी तरीके से बनाएंगे। फर्स्ट फोर ट्वेंटी को बाय बैलेंस, फर्स्ट फोर इसलिए कर दिया क्योंकि थर्टी फर्स्ट को रिटायर हुआ तो एक दिन आगे मतलब बढ़ा करके मैंने इसे बना दिया। बैलेंस आया तीस हज़ार, फिर इकतीस तीन twenty one by interest thirty thousand twelve, इसका हमने निकाला तीस हज़ार का बारह परसेंट थर्टी सिक्स हंड्रेड, पेमेंट कर देंगे उसका हमें thirty first three twenty one को टू बैंक पंद्रह हज़ार प्लस थर्टी सिक्स हंड्रेड कितना आ गया अट्ठारह हज़ार छः सौ, ये पेमेंट कर दिया। बैलेंस कितना बचा पंद्रह, टू इक्वल इंस्टॉलमेंट बोला था तो तीस हज़ार का दो इक्वल इंस्टॉलमेंट पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार, दो इक्वल इंस्टॉलमेंट, ये पंद्रह हज़ार हो गया, पंद्रह हज़ार बच भी गया इस साल, तो ये पंद्रह हज़ार हमारा यहाँ आ गया। फर्स्ट फोर ट्वेंटी वन को by balance B D fifteen thousand, thirty first three twenty two को by interest fifteen thousand into twelve, twelve upon hundred अट्ठारह सौ, ठीक है। यहाँ पे क्या है टू बैंक सोलह आठ डबल जीरो, पंद्रह प्लस अट्ठारह, ये क्या अट्ठारह क्या है आपका इंटरेस्ट, ऐड किया, पेमेंट किया सोलह हज़ार आठ सौ, और यहाँ पे हमारा ये कंप्लीट हो जाता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। कल हम लोग आज हम लोगों ने 28 तक करके ख़त्म किया, कल 29 से आगे हम लोगों करेंगे। और अगर कोई आपका डाउट है तो कमेंट करके पूछिएगा, मेरी पूरी कोशिश होगी आपके सारे डाउट्स को क्लियर करने की। अगर कोई सजेशन है जिससे कि मैं ये वीडियोज़ आप और अच्छा और बेहतर बना सकूं ताकि आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से समझ में आए, तो प्लीज़ सजेशन दीजिएगा। वैलिड सजेशंस को मैं बिल्कुल कंसिडर करूँगा। So friends, keep watching, keep learning, stay safe, bye bye.